Hello students, welcome to Magnet Brains Hindi medium. मैं लाली वर्मा आप सभी बारहवीं कक्षा के विद्यार्थियों का बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। साथ ही साथ ये आशा भी करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ होंगे, खुश होंगे, प्रसन्नचित होकर अच्छे से पढ़ाई कर रहे होंगे। हाँ, प्रसन्नचित होकर। और बेटा साथ ही साथ आप अपने आप का ख्याल भी रखना, भूलना नहीं है कि बहुत अच्छे से सोना भी है, जागना भी है, खेलना भी है, मस्ती भी करना है थोड़ी बहुत, और उसके साथ ही साथ ध्यान केंद्रण के साथ पढ़ाई करना है, फुल्ली फोकस्ड होकर पढ़ाई करना है, ताकि जो भी आप पढ़ोगे वो अच्छे से आपको याद रहे। जैसा कि आपने आशा करती हूँ Previous Video देख लिया होगा, प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस पेपर, अर्थात आपको पता है ना हम क्या कर रहे हैं, हम कर रहे हैं CBSE previous year question solution. और Previous Video जो था उसमें अपठित गद्यांश की हमने चर्चा की थी, जिसमें 2022 मतलब अभी से लेकर प्रीवियस ईयर मतलब 2013 तक के गद्यांश को हमने सॉल्व किया था। इस वीडियो में लेकर आई हूं अपठित काव्यांश, जो कि 2022 से प्रीवियस ईयर्स कितने 2013 तक के सभी पेपर्स आपके समक्ष हैं कि कितने किस तरह के काव्यांश या कौन कौन सी कविताएं आई थी और उन कविताओं से संबंधित किस तरह के प्रश्न पूछे गए थे। इनका अभ्यास करेंगे तो हमें अभी जो परीक्षा आने वाली है हमारी, उसमें हमें बहुत हेल्प मिलने वाली है। चलो तो चलते हैं हम पहले काव्यांश पर, जो कि 2021-22 की परीक्षा में आया था। पढ़ते हैं, क्योंकि गद्यांश तो फिर भी हमें समझ में आ ही जाता है एक या दो बार पढ़ने में। काव्यांश को पढ़ने में अक्सर स्टूडेंट्स कहते हैं कि काव्यांश को समझने में हमें मुश्किल होती है। बेटा जब हम बहुत अधिक प्रैक्टिस करेंगे ना तो कोई भी काव्यांश हमें टफ या कठिन सा नहीं लगेगा। सभी की भाषा एक सी ही होती है। जो सुंदरता है या अलंकारों के प्रयोग से उसमें आ, सुंदरता आ जाती है, रसों के प्रयोग से कुछ ऐसे आ, शब्दों के प्रयोग से उसमें कुछ ऐस, एक आता है ना कि उस लयात्मकता के कारण, तो वो हमें समझ में आने लगेगा कब, जबकि हम अभ्यास करेंगे। तो चलते पढ़ते हैं। क्या घड़ी थी एक भी चिंता नहीं थी पास आई। क्या बात है, क्या घड़ी थी एक भी चिंता नहीं थी पास आई, काली माँ तो दूर छाया भी पलक पर थी न छाई। काली माँ तो दूर छाया भी पलक पर थी न छाई। आंख से मस्ती झपकती बात से मस्ती टपकती, आंख से मस्ती झपकती बात से मस्ती टपकती, थी हंसी ऐसी जिसे सुन बादलों ने शर्म खाई, थी हंसी ऐसी जिसे सुन बादलों ने शर्म खाई। वह गई तो ले गई उल्लास के आधार माना, वह गई तो ले गई उल्लास के आधार माना, पर अस्थिरता की समय पर मुस्कुराना कब मना है, है अंधेरी रात पर दिया जलाना कब मना है। कितनी प्यारी कविता है।
हाय वे उन्माद के झोंके की जिनमें राग जागा, वैभवों से फेर आंखें गान का वरदान मांगा। एक अंतर से ध्वनित हो दूसरे में जो निरंतर, भर दिया अंबर अवनी को मैं के गीत गाकर। अंत उनका हो गया तो मन बहलाने के लिए ही, ले अधूरी पंक्ति कोई गुनगुनाना कब मना है, है अंधेरी रात पर दिया जलाना कब मना है। हाय वे साथी की चुंबक लौह से जो पास आए, पास क्या आए हृदय के बीज ही गोया समाए। दिन कटे ऐसे कि कोई तार वीणा के मिलाकर एक मीठा और प्यारा जिंदगी का गीत गाए। वे गए तो सोच कर यह लौटने वाले नहीं वे, वे गए तो सोच कर यह लौटने वाले नहीं वे। खोज मन का मीत कोई लौ लगाना कब मना है, है अंधेरी रात पर दिया जलाना कब मना है। क्या हवाएं थी कि उजड़ा प्यार का वह आशियाना, कुछ न आया काम तेरा शोर करना गुल मचाना। नाश की उन शक्तियों के साथ चलना जोर किसका, किंतु ये निर्माण के प्रतिनिधि तुझे होगा बताना। जो बसे हैं वे उजड़ते हैं प्रकृति के जड़ नियम से, पर किसी उजड़े हुए को फिर बसाना कब मना है, है अंधेरी रात पर दिया जलाना कब मना है। यहाँ पर यदि पूरा एक सार में प्रस्तुत करूं कि आखिर ये कविता का मूल भाव क्या है, किस पर केंद्रित है, तो ये ये बताया बेटा इस कविता में कि मुसीबतें, अंधकार किसका प्रतीक है, मुसीबतें, मुश्किलें, परेशानियां, मतलब कि अंधेरी रात है तो क्या हम उस अंधकार को कोसते रहेंगे और यूं ही रो रो कर अपना जीवन बिता देंगे? अरे दीपक जलाना होगा, रोशनी फैलानी होगी। है अंधेरी रात पर दिया जलाना कब मना है भाई, किसी ने मना किया है क्या? नहीं। अर्थात साहस के साथ, पूरे जोश के साथ अपने जीवन को जिया चल, तू ही आगे चला चल, बढ़े चला चल, ठीक है, इस तरह से। प्रस्तुत कविता का स्वर है किस तरह का है? का आशावादी, खा निराशावादी, गा भाग्यता भाग्यवादी या परंपरावादी। तो कविता का स्वर है आशावादी, क्योंकि ऑप्टिमिस्टिक, ठीक है, कि हमें ये करना है, हमें सभी बाधाओं को चीरते हुए आगे बढ़ना है। उत्तर यही होगा, यस। अब हम चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। काली माँ तो दूर, छाया भी पलक पर थी न छाई का अभिप्राय है। का कवि के जीवन में दूर दूर तक दुखों का नामो निशान नहीं था। खा कवि के जीवन में सुख सुविधाओं का अभाव था। गा कवि का जीवन मस्ती से परिपूर्ण था। या घा कवि अपने जीवन में बहुत प्रसन्न था। तो काली माँ तो दूर, छाया भी पलक पर ना थी छाई।
कवि के जीवन में दूर दूर तक दुखों का नाम ये तो हो नहीं सकता। कवि के जीवन में सुख सुविधाओं का अभाव था, तो उत्तर सही है। कवि के काली माँ तो दूर छाया भी पलक पर थी ना छाई का अभिप्राय। ओके, काली माँ तो दूर की बात सुनिए, कवि के जीवन में छाया भी नहीं थी, अर्थात इतना सा भी अंधेरा नहीं था, तो कवि के जीवन में दूर दूर तक दुखों का नामो निशान नहीं था। कवि और कवि के मित्रों के बीच कैसा संबंध था? का चुंबक और लोहे जैसा, खा तार और वीणा जैसा, गा गीत और उसके शब्द जैसा, या घा गीत और उसके राग जैसा। तो जो संबंध था वो चुंबक और लोहे के जैसा था, एकदम मजबूत। अगला, बादलों ने शर्म खाई पंक्ति में कौन सा अलंकार है? बादलों ने शर्म खाई, मानवीकरण। जहां पर मानवीय क्रियाओं का आरोपण प्रकृति पर कर दिया जाता है वहां मानवीकरण अलंकार होता है, तो बिल्कुल यही होगा। हम्म, अब हम चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। नाश की उन शक्तियों के साथ चलता जोर किसका, पंक्ति के माध्यम से कवि ने किस ओर संकेत किया है? का है ईश्वरीय शक्ति, खा है आत्मिक शक्ति, गा है प्राकृतिक आपदा, या फिर घा मानव जन्य आपदा। नाश की उन शक्तियों के साथ चलता जोर किसका, ये है बात प्राकृतिक आपदाओं की। जो नेचुरल डिजास्टर्स आते हैं उन पे मनुष्य कुछ नहीं कर सकता है, इसलिए प्रकृति के साथ छेड़छाड़ करना गुनाह है, उसका भुगताना अवश्य भोगना पड़ता है। आखिर कब तक सागर शांत रहेंगे? कभी ना कभी तो उनमें उफान आएगा, बाढ़ आएगी और फिर तहस नहस कर जाती है। अगला पढ़ते हैं काव्यांश दूसरा। हम नदी के द्वीप हैं, हम नहीं कहते कि हमको छोड़कर स्रोत स्विनी बह जाए, वह हमें आकार देती है। हमारे कोण गलियां अंतरीप उभार से कतफू कूल, सब गोलाइयां उसकी गढ़ी हैं। मां है वह है, इसी से हम बने हैं, किंतु हम हैं द्वीप, हम धारा नहीं हैं। स्थिर समर्पण है हमारा, हम सदा से दीप हैं स्रोत स्वनी के, किंतु हम बहते नहीं हैं, क्योंकि बहना रेत होना है, हम बहेंगे तो रहेंगे ही नहीं। पेड़ पैर उखड़ेंगे, प्लवन होगा, ढहेंगे सहेंगे बह जाएंगे, और फिर हम चूर्ण होकर भी कभी क्या धार बन सकते। रेत बनकर हम सलिल को तनिक गंदला ही करेंगे, अनुपयोगी ही बनाएंगे। द्वीप हैं हम, यह नहीं है शाप, यह अपनी नियति है। हम नदी के पुत्र हैं, बैठे नदी की क्रोड़ में, वह बृहत भूखंड से हमको मिलाती है और वह भूखंड अपना पितर है। नदी तुम बहती चलो, भूखंड से जो दाय हमको मिला है मिलता रहा है, मांझती संस्कार देती चलो। यदि ऐसा कभी हो तुम्हारे आह्लाद से या दूसरों के किसी स्वैराचार से, अतिचार से, तुम बढ़ो, प्लावन तुम्हारा घर घर आता उठे। ये स्रोत स्विनी की कर्मनाशा कीर्तिनाशा घोर काल प्रवाहनी बन जाए तो हमें स्वीकार है वह भी, उसी में रेत होकर फिर छनेंगे हम, जमेंगे हम, कहीं फिर पैर टेकेंगे, कहीं फिर भी खड़ा होगा नए व्यक्तित्व का आकार, मातः उसे फिर संस्कार तुम देना। अब यहाँ पर चलते हैं हम नदी द्वीप, ठीक है, और भूखंड की क्रमशः प्रतीकात्मकता क्या है। नदी माँ है, द्वीप संतान है और भूखंड पिता है, या फिर नदी राष्ट्र है, द्वीप व्यक्ति है और भूखंड समाज है, या फिर नदी संस्कृति है, द्वीप व्यक्ति है और भूखंड समाज है, या फिर नदी समाज है, द्वीप व्यक्ति है और भूखंड राष्ट्र है। तो यहाँ पर जो बात की गई है कि उसके गोद में हम बैठे हैं, तो बिल्कुल नदी माँ का ही प्रतिरूप है, तो आप ये सही कर सकते हैं। नदी को माँ की संज्ञा क्यों दी गई है? का है द्वीपों की रचना तथा संरचना नदी द्वारा होने के कारण। जो द्वीप, ठीक है, यहाँ पर द्वीपों की रचना तथा संरचना नदी के द्वारा होने के कारण, या फिर प्लेट्यू, हाँ, या फिर माँ के समान द्वीपों का पालन पोषण करने के कारण, या फिर गा द्वीपों का नदी के आंचल में स्थित होने के कारण, या फिर घा नदी द्वारा द्वीपों को वृहद भूखंड से मिलवाने के कारण। नदी को माँ की संज्ञा इसलिए दी गई है क्योंकि माँ के समान द्वीपों का पालन पोषण करती है, उनकी देखरेख करती है, ठीक है। द्वीप बहना क्यों नहीं चाहते? का है क्योंकि वे अपना घर नहीं छोड़ना चाहते। खा है क्योंकि वे सदा से ही नदी के द्वीप हैं। गा है क्योंकि ये नदी के प्रति उनका स्थिर समर्पण है, या फिर घा क्योंकि उनका अस्तित्व समाप्त हो जाएगा। तो नदी दीप हमेशा बहना, दीप बहना क्यों नहीं चाहते? क्योंकि उनका अस्तित्व भी समाप्त हो जाएगा। यदि दीप भी नदी के साथ बह गए तो उनका कोई अस्तित्व नहीं रहेगा, उनका अस्तित्व खड़े होने में ही है, रहने में ही है, ठीक है, टापू की तरह। प्रस्तुत कविता का संदेश क्या है? तो का है व्यष्टि में समष्टि का हित निहित है, मतलब व्यक्ति और समाज, व्यक्ति का हित है तभी समाज का हित है, या फिर समष्टि में ही व्यक्ति का सृष्टि, या फिर समाज में व्यक्ति की का हित छिपा हुआ है, या फिर ग व्यक्ति को परंपराओं का पालन करना चाहिए, या फिर घ परंपराएं ही व्यक्ति का निर्माण करती हैं। तो यहाँ सही उत्तर होगा समष्टि में ही व्यष्टि का हित छिपा है, समाज में ही व्यक्ति का हित छिपा है। द्वीपों को नदी का विनाशकारी रूप भी क्यों स्वीकार है? यदि विनाशकारी रूप भी नदी का आ जाए तो फिर भी द्वीप उसको स्वीकार करते हैं, बहना नहीं चाहते हैं। क्यों? क्योंकि नदी का यह रूप अनंत काल से चला आ रहा है। दूसरा है क्योंकि नदी ने ही द्वीपों का निर्माण किया है। तीसरा है क्योंकि नव निर्माण के लिए विध्वंस अनिवार्य है। और चौथा है क्योंकि इसी क्रम में उन्हें नया जीवन मिलेगा। तो द्वीपों को नदी का विनाशकारी रूप इसलिए पसंद है क्योंकि नव निर्माण के लिए विध्वंस अनिवार्य है। ये जो हमारा शरीर है, यहीं से उदाहरण देकर बताती हूँ। हम छोटे से बच्चे के रूप में हमने जन्म लिया, धीरे धीरे हम बड़े हुए, अपने पैरों पर चलना सीखा, बड़े हुए, युवावस्था में आए, फिर धीरे धीरे और बढ़ते गए, प्रौढ़ावस्था में गए, वृद्धावस्था में गए और चले गए। क्यों? ताकि उस आत्मा को नया शरीर फिर से मिल पाए। चलते हैं हम 2019 पर। लड़ने के लिए चाहिए थोड़ी सी सनक, थोड़ा सा पागलपन। लड़ना है किसके खिलाफ? अन्याय के खिलाफ, अत्याचार के खिलाफ। और एक आवाज को बुलंद करते हुए मुफ्त में मर जाने का हुनर। बहुत समझदार और सुलझे हुए लोग नहीं लड़ सकते कोई लड़ाई, नहीं कर सकते कोई क्रांति, जब घर में लगी हो भीषण आग, आग की जद में हो बहनें और बेटियां, तो आग के सीने पर पांव रखकर बढ़कर आगे उन्हें बचा लेने के लिए नहीं चाहिए कोई दर्शन या कोई महान विचार, चाहिए तो बस थोड़ी सी सनक, थोड़ा सा पागलपन और एक खिलखिलाहट को बचाने के लिए झुलस जाने का हुनर। अर्थात कुछ भी नया कर दिखाने के लिए थोड़ी सी जिद जरूरी है, सनकीपन जरूरी है, क्योंकि सामान्य लोग कुछ अच्छा कर दिखाने के बारे में सोचते भी नहीं हैं, क्योंकि उनकी घर परिवार जिम्मेदारियों में ही वो उलझे रहते हैं। और जो सनकी रहते हैं वे ही कुछ बड़ा करके दिखाते हैं, चाहे वैज्ञानिकों को ले लें, चाहे आर्मी ऑफिसर्स को ले लें, चाहे आप किसी कुछ ऐसे व्यक्ति को ले लीजिए जो कुछ नया करके दिखाना चाहता है, कुछ आविष्कार करना चाहता है, तो उसके मन में सनक पूरी तरह से भर जाती है। तो वही तो कहा है कि थोड़ी सी सनक, थोड़ा सा पागलपन और एक खिलखिलाहट को बचाने के लिए झुलस जाने का हुनर। ठीक है, अब है प्रश्न है, लड़ने के लिए हमें क्या चाहिए? तो लड़ने के लिए हमें एक सनक और पागलपन चाहिए, क्योंकि जिसमें थोड़ी सी सनक नहीं होगी, थोड़ा सा पागलपन नहीं होगा ना, वो बस जो हो रहा है स्वीकार है भैया, हमें जैसा कह रहे हैं कह लो, सहते जाएंगे, हमें किसी से कोई शिकायत नहीं। अरे क्यों नहीं, जब कोई हम पर उंगली उठाएगा तो हम भी उसका हाथ पकड़ने की जिद रखते हैं। ठीक है, हम यूं ही झुककर, यूं ही तलवे चाट कर जीने वालों में से नहीं है। जहां सत्य होगा हम उसके साथ खड़े हैं, लेकिन जहां पर अन्याय होगा हम उसके समक्ष लड़ने को तत्पर हो जाएंगे। अन्याय के प्रति लड़ने की बात की गई है बेटा यहां पर। अगला प्रश्न है, समझदार और सुलझे हुए लोग क्यों नहीं लड़ सकते? तो समझदार और सुलझे हुए लोग इसलिए नहीं लड़ सकते क्योंकि वे सदैव दार्शनिक और महान विचार के माध्यम से बात करने की कोशिश करते हैं। ऐसा नहीं करना चाहिए, लड़ने में क्या रखा है, आपसी मिलजुल कर रहना है, ये बड़ी बड़ी बात है। लेकिन जब कहीं बात आ जाए अपने दिल की या फिर अपने आत्मसम्मान की, वहां पर ये सारे विचार एक साइड रखने होंगे और अपने आप को सही साबित ही करके रहना होगा। जिस समस्या का समाधान संभव है वो यही करते हैं। घर में भीषण आग लगने से कवि का क्या तात्पर्य है? घर में भीषण आग लगने से कवि का तात्पर्य देश में फैली अराजकता और असामाजिक स्थिति से है। ऐसा लगता है जैसे घर में आग लग गई हो। झुलस जाने का हुनर पंक्ति का भाव क्या है? तो झुलस जाने का हुनर पंक्ति का भाव यह है कि अपने को पूर्ण रूप से समर्पित करके देशवासियों की रक्षा करने का सामर्थ्य होना चाहिए। वो जो फौजी, चाहे सर्दी हो, चाहे गर्मी हो, चाहे बाढ़ हो या कुछ हो, कैसे सीना तान कर खड़े रहते हैं सीमा पर, दिन रात जागते रहते हैं ताकि हम चैन से सो सकें। उनमें क्या है? उनमें सनक ही तो है। उनकी सनक, उनकी उनकी जिद, उनका जुनून उनमें इस तरह की ऊर्जा का संचार करता है। अगला है 2019 पर हम पहुंच गए हैं। जैसे खड़े होना वैसे ही झुकना भी एक स्वाभाविक क्रिया है। कितनी ही चीजें बिना झुके पहुंच से बाहर रहती हैं, कुछ चीजें हाथ से जानबूझकर इसलिए गिर जाती हैं कि हम अगर झुकना या पूरी तरह झुकना भूल गए हों तो ना भूलें, और याद हो तो फिर ठीक से याद रखें कि पैर छूने के लिए हम झुके ना झुकें, मगर माँ बाप, पति, बच्चों, मौसी, मामा आदि के समझाने पर हमें कई बार झुकना पड़ता है। ईश्वर के सामने तो उसके मानने वाले खैर रोज ही झुकते हैं, बल्कि दिन में कई कई बार, <laughs> कुछ आदतन कुछ इरादतन। मतलब कुछ आदत से झुकते हैं, कुछ इरादे से झुकते हैं कि झुक जाओ कुछ तो मिलेगा।
कुछ चापलूसी में भी कि चलो यही हमारे सब कुछ है, इन्हीं के सामने झुकते रहो, कुछ ऐसे भी झुक जाते हैं। इतने ज्यादा झुके रहते हैं कि सीधे खड़े होना ही भूल जाते हैं, उनमें अपनी रीढ़ की हड्डी ही लापता हो जाती है। अपना रीढ़ की हड्डी क्या बेटा? चरित्र, आत्मसम्मान, अभिमान, गौरव, अस्तित्व, ये रीढ़ की हड्डी को संकेत करते हैं। कुछ के आगे झुक जाने का और कुछ के आगे ना झुक पाने का अफसोस कई बार हमें जिंदगी भर रहता है, मगर वक्त बीत जाने के बाद हम कुछ नहीं कर पाते। अगला प्रश्न है पहला, स्वाभाविक क्रिया किसे माना गया है? झुकने को एक स्वाभाविक क्रिया माना गया है कि झुके हैं तो उठेंगे भी, बैठे हैं तो खड़े भी होंगे। जिस प्रकार खड़े होना स्वाभाविक क्रिया है, उसी प्रकार झुकना भी स्वाभाविक क्रिया है। अर्थात जिस तरह हम सीना तान कर चलते हैं ना, उसी प्रकार हमें विनम्रता से भी रहना चाहिए जहां आवश्यकता पड़े। कवि के विचार से कुछ चीजें जानबूझकर हाथ से क्यों गिर जाती हैं? तो कवि के विचार से कुछ चीजें इसलिए जानबूझकर गिर जाती हैं क्योंकि यदि हम झुकना भूल गए तो वे याद आ जाए, अर्थात हमें अपने भीतर नम्रता का भाव बनाए रखना है। झुकना अर्थात विनम्रता। अत्यधिक जो फलदार वृक्ष होता है वही झुका रहता है, जो जिसमें फल ही नहीं होते वही बड़ा हुआ तो क्या हुआ, जैसे पेड़ खजूर, पंथी को छाया नहीं फल लागे अति दूर। ठीक है, झुकने का चापलूसी से क्या संबंध है? तो जब हम किसी की चापलूसी करते हैं तो हम उसकी अच्छी बातों का बखान कर उसी की हाँ में हाँ मिलाते हैं, अर्थात उसके समक्ष झुके रहते हैं। झुकने का चापलूसी से यही संबंध है। हमें अपने जीवन में किस बात का अफसोस रहता है? हमें अपने जीवन में कुछ के आगे झुकने का और कुछ के आगे ना झुकने का अफसोस रहता है कि कभी-कभी हम सोचते हैं कि अरे ये बात कहनी थी मुझे, या फिर कभी-कभी लगता है मैंने ये बात क्यों कह दी है, काश कि उस बात को वहीं समाप्त कर दिया जाता और उनके समक्ष झुकी जाता। कभी-कभी ऐसा लगता है मैं वहां चुप क्यों रहा, मुझे इस तरह से बात करनी थी कि बोलती बंद हो जाए सामने वाले की। तो ये दोनों तरह से कह सकते हैं। अगला है 2019 का ही, जो नहीं हो सके पूर्ण काम मैं उनको करता हूं प्रणाम। कुछ कुंठित और कुछ लक्ष्य भ्रष्ट जिनके अभिमंत्रित तीर हुए, रण की समाप्ति के पहले ही जो वीर रिक्त तुणीर हुए उनको प्रणाम। जो छोटी सी नैया लेकर उतरने उतरे करने को उदती पार, मन की मन में ही रही स्वयं हो गए उसी में निराकार, उनको प्रणाम। जो उच्च शिखर की ओर बढ़े रह रह नव नव उत्साह भरे, पर कुछ ने ले ली हिम समाधि, कुछ असफल ही नीचे उतरे, उनको प्रणाम।
कृत कृत्य नहीं जो हो पाए, प्रत्युत फांसी पर गए झूल, कुछ ही दिन बीते हैं फिर भी यह दुनिया जिनको गई भूल, उनको प्रणाम। कुछ ऐसे वीर सपूत जो अपने जीवन को देश की माटी पर बलि दे गए या आहुति दे गए, उनको तुरंत ही पलक झपकते ही भूल गए हैं हम, उनको प्रणाम। यहाँ पर कविता में यही भाव है। तो कवि असफल लोगों को क्यों प्रणाम कर रहा है? कवि असफल लोगों को इसलिए प्रणाम कर रहा है क्योंकि वे कर्मशील हैं। उन्होंने अपना कार्य आरंभ तो पूरे उत्साह से किया था, किंतु वह पूर्ण नहीं हो पाया। अर्थात कार्य को आरंभ करने के लिए ही कवि उन्हें प्रणाम करता है। कुछ तो मैदान में जाकर ही हथियार डाल देते हैं और कुछ जो अपने पूरे जोश होश से लड़ते हैं, नहीं जीते तो क्या हुआ, उन्होंने कार्य को प्रारंभ तो किया, तो उनको प्रणाम कहा है कि जो सिर्फ हाथ पर हाथ रखकर नहीं बैठे रहे, जो एकदम अकर्मण्यशीलता की भावना के साथ नहीं बैठे रहे, उठे, आगे बढ़े और थक कर यदि हार भी गए तो कोई बात नहीं, लेकिन उनको प्रणाम करते हैं। छोटी सी नौका से सागर पार करने की कोशिश करने वालों का क्या महत्व है? छोटी सी नौका से सागर पार करने की कोशिश करने वालों का महत्व यह है कि उन्होंने मन रूपी नाव लेकर समुद्र में जीवन को पार करने की सोची। अब मन क्या है? एक नाव की तरह है जीवन। अब उसमें आपने वो सुना है ना, भवसागर तर आयो, मतलब भावनाओं के सागर में समुद्र रूपी जो है जीवन, उसमें नाव है। कब नाव की रस्सी टूट जाए और कब नैया मझधार में डूब जाए। तो छोटी सी नौका से सागर पार करने की कोशिश करने वालों का महत्व यह है कि उन्होंने मन रूपी नाव लेकर समुद्र में जीवन को पार करने की सोची। भले ही ये अपने कार्य में सफल नहीं हो पाए, किंतु इनका महत्व इसमें है कि इन्होंने कोशिश तो की। ठीक है, अगला प्रश्न है, उच्च शिखर की ओर बढ़ते हुए हिम समाधि लेने का भावार्थ क्या है? उच्च शिखर की ओर बढ़ते हुए हिम समाधि लेने का भावार्थ है कि जो उच्च शिखर की ओर बढ़े उनके मन में उत्साह भरपूर था। ऐसे कुछ लोगों ने बर्फानी चोटी पर समाधि तो ली और कुछ असफल रहे और कुछ नीचे उतर आए। सबको करते हैं प्रणाम जिन्होंने कुछ करके दिखाने का जोश दिखाया, कुछ कर गुजर जाने की हिम्मत या शक्ति दिखाई, उन सबको प्रणाम। समाज किन लोगों को भुला देता है? जल्द ही भुला देता है। जिन महान विभूतियों के बलिदान के कारण भारत स्वतंत्रता का सवेरा देख सका, समाज ने उनको भुला दिया। जिन्होंने अपनी जान को अर्पित करके देश की रक्षा की, उन लोगों को समाज ने भुला दिया।
अगला है 2019 से ही। क्या कुटिल व्यंग दीनता वेदना से अधीर, आशा से जिनका नाम रात दिन जपती है। दिल्ली के वे देवता रोज कहते जाते, कुछ और धरो धीरज किस्मत अब छपती है। किस्मतें रोज छपी रही मगर जलधार कहाँ, प्यासी हरियाली सूख रही है खेतों में। निर्धन का धन पी रहे लोभ के प्रेत छिपे, पानी विलीन होता जाता है रेतों में। हिल रहा देश कृत्या के जिन आघातों से, वे नाद तुम्हें ही नहीं सुनाई पड़ते हैं। निर्माणों के प्रहरियों तुम्हें ही चोरों के काले चेहरे क्या नहीं दिखाई पड़ते हैं। तो होश करो दिल्ली के देवो, होश करो। सब दिन तो वह मोहिनी न चलने वाली है, होती जाती है गर्म दिशाओं की सांसें, मिट्टी फिर कोई आग उगलने वाली है। गरीबों के प्रति कुटिल व्यंग क्या है? तो यहाँ पर गरीबों के प्रति कुटिल व्यंग यह है कि गरीब व्यक्ति अपनी दीनहीन स्थिति से उभारने के लिए जिनका नाम जपते हैं वे ही उनकी इस दयनीय स्थिति के दोषी हैं। क्या कहते हैं यहाँ पर? उन पर कटाक्ष किया है, उन पर व्यंग्य किया है जो पूंजीपति, पूंजीपति वर्ग है या सामंती वर्ग है या सत्ताधारी वर्ग है। गरीब बेचारे उन्हीं की जय जयकार करते नहीं थकते और वही उनका खून चूसते हैं। ये बताया है इसमें। निर्धन की त्रासदी क्या है? निर्धन की त्रासदी यह है कि जिनसे निर्धन लोग आशा लगाए बैठे हैं वे लोग हमारी गरीबी से हमें उबारेंगे, वे ही लोभी लोग उनकी मेहनत को, उनके धन को हड़प रहे हैं, उनका खून चूस रहे हैं। आपने वो भी सुना होगा ना बेटा, अक्सर उन्हीं को सताया जाता है जो पहले से सताए जा चुके हैं। गरीब पर ही अत्याचार किया जाता है, उन पर ही अपनी सत्ता आजमाई जाती है जो पहले से कमजोर हैं, उन्हीं की तरफ कवि ने इशारा किया है। शासक वर्ग को दिल्ली के देवता क्यों कहा गया है भैया? ये भी सही प्रश्न है। शासक वर्ग को दिल्ली के देवता इसलिए कहा गया है क्योंकि वे ही निर्धन गरीबों के भगवान हैं, उनके कारण ही शोषित वर्गों का जीवन निर्वाह होता है। कवि क्या चेतावनी दे रहा है, क्या वार्निंग दे रहा है? कवि चेतावनी देते हुए कहते हैं कि दिल्ली के देवताओं अर्थात शोषक वर्ग, सामंती वर्ग, सत्ताधारी वर्ग, बस अब होश में आ जाओ। शोषित वर्ग सदैव दबता नहीं है। अब आप ये मत सोचना कि जिस पर अत्याचार कर रहे थे वो इसी तरह सहता जाएगा, कभी तो उसके मन में भी क्रांति की भावना उत्पन्न होगी। तो अब सावधान, ठीक है। तुम्हारी ये नीति सदैव तो चलने वाली नहीं है, आज नहीं तो कल शोषित और दलित या पीड़ित वर्ग आवाज उठाएगा और तुम्हारी इस सच्चाई का पर्दाफाश करेगा, ठीक है।
अगला है 2018, पढ़ते हैं काव्य। सहता प्रहार कोई विवश कर दर जीव, जिसकी नसों में नहीं पौरुष की धार है। करुणा क्षमा है वीर जाति के कलंक घोर, क्षमता क्षमा की शूर वीरों का श्रृंगार है। प्रतिशोध से है होती शौर्य की शिखाएं दीप्त, प्रतिशोधहीनता नरों में महापाप है। छोड़ प्रीत वैर पीते मूक अपमान वे ही, जिनमें न शेष शूरता का वहनी ताप है। अर्थात वे ही नतमस्तक हो जाते हैं, वे ही हमेशा दूसरों के सामने या चापलूसी करते नजर आते हैं, जिनमें अपना अस्तित्व नहीं होता, जिनमें खुद का स्वाभिमान नहीं होता। ठीक है, जेता के विभूषण सहिष्णुता क्षमा है, किंतु हारी हुई जाति की सहिष्णुता अभिशाप है। सेना साजहीन है पर स्व करने की हरने की वृत्ति, लोभ की लड़ाई क्षत्रिय धर्म के विरुद्ध है। चोट खा परंतु जब सिंह उठता है जाग, उठता कराल प्रतिशोध हो प्रबुद्ध। पुण्य खिलता है चंद्रहास की विभा में तब, पौरुष की जागृति कहाती धर्म युद्ध है। अर्थात घायल शेर, ऐसा नहीं है कि शेर यदि घायल हो गया तो उसके सामने आ जाकर कोई भी उसकी निंदा करने लगे। अरे घायल शेर भी लाखों को, हजारों को, अनगिनत को धूल चटा सकता है। तो यहां पर बात की गई है शूरवीरों की। क्षमा कब कलंक और कब श्रृंगार हो जाती है? क्षमा तब कलंक हो जाती है जब क्षत्रिय जाति का व्यक्ति किसी की दया, करुणा या क्षमा भाव पर अपना जीवन यापन करता है। क्षत्रिय हैं हम, शूरवीर हैं हम, रक्षक हैं हम, और हम किसी की दया के सहारे अपना जीवन नहीं जिएंगे। क्षत्रिय जाति का वास्तविक श्रृंगार उसकी वीरता, उसकी शक्ति और किसी अन्य को क्षमा करना है। क्षमा शोभती उस भुजंग को जिसके पास गरल हो, अरे उसको क्या जो दंतहीन विषरहित विनीत सरल हो। ठीक है, तो क्षमा करना क्षत्रियों की शान है, क्षमा पाना नहीं। क्षत्रियों का कार्य युद्ध है, वीरता है, ऐसा नहीं कि किसी के समक्ष दुम हिलाने का काम। प्रतिशोध किसे कहते हैं, वह कब आवश्यक होता है? प्रतिशोध बदले की भावना को कहते हैं, यह शौर्य के लिए आवश्यक है। सहिष्णुता को विभूषण और अभिशाप दोनों क्यों माना गया है? तो सहिष्णुता को विभूषण और अभिशाप मतलब एक तरफ सहिष्णुता जो सहनशीलता, सहिष्णुता मतलब बेटा सहनशीलता, ठीक है, इसका अर्थ होता है सहनशीलता।
तो सहिष्णुता को विभूषण भी माना है और अभिशाप भी, मतलब वरदान भी माना है और अभिशाप भी। क्यों? इसलिए माना है क्योंकि यदि हम जीतने पर किसी व्यक्ति के प्रति सहनशीलता व क्षमा का भाव रखते हैं तो हमारे क्षत्रिय जाति के लिए विभूषण है, गर्व की बात है। किंतु यदि हम क्षत्रिय जाति किसी की दया क्षमा भाव से सहनशील हैं तो हमारे लिए अभिशाप है। हम किसी के दया के पात्र नहीं बन सकते। I don't need anybody's alms. ठीक है, भाव स्पष्ट कीजिए। पौरुष की जागृति कहाती धर्म युद्ध है। पौरुष की जागृति कहाती धर्म युद्ध पंक्ति का अर्थ है कि कवि ने युद्ध को धर्म बताते हुए अपने कर्तव्यों का निर्वाह करने हेतु युद्ध को आवश्यक तत्व माना है। युद्ध किए बिना रण या युद्ध क्षेत्र से भागना एक क्षत्रिय के लिए कायरता है, जबकि अपनी वीरता को उजागर करते हुए कर्म के मार्ग को युद्ध के माध्यम से प्रशस्त करना ही वीरता उजागर करने का माध्यम है। अगला है 2017। मन दीपक निष्कंप जलोरे, सागर की उताल तरंगे, आसमान को छू छू जाएं, डोल उठे डगमग भूमंडल, अग्निमुख ज्वाला बरसाए, धूमकेतु बिजली की द्युति से धरती का अंतर हिल जाए, फिर भी तुम जहरीले फन को। कालजयी बन उसे दलारे, कदम कदम पर पत्थर कांटे, पैरों को छलनी कर जाएं, शांत क्लांत करने को आतुर, क्षण क्षण में जग की बाधाएं, मरण गीत गाकर मरण गीत आकर गा जाएं, दिवस रात आपत विपदाएं, फिर भी तुम हिमपात तपन में बिना आह चुपचाप जलोरे। अर्थात जीवन एक संघर्ष है, मुसीबतें आएंगी, विपत्तियां आएंगी, लेकिन किसी भी हालत में अपने आप को कमजोर नहीं करना है। कविता किसे संबोधित है और उसे क्या करने को कहा गया है? प्रस्तुत कविता में कवि समाज के प्रत्येक व्यक्ति को संबोधित करते हुए कहते हैं कि जीवन पथ पर तुम्हारे समक्ष कितनी ही मुश्किलें क्यों ना आए, कितनी ही आपदाएं क्यों ना आए, कितनी ही विपत्तियां क्यों ना आए, तुम उन्हें अपनी इच्छा शक्ति से परास्त कर सकते हो, हरा सकते हो और अपने लक्ष्य की तरफ बढ़ सकते हो। हराना, ठीक है। कालजयी बनकर कैसी बाधाओं का दलन करने को कहा गया है? तो कवि विपत्ति रूपी सागर की विकराल तरंगों, जिनके वेग से सृष्टि हिलने लगे और ऐसा प्रतीत हो जैसे वे आग बरसा रही हो, ऐसी विपदाओं के जहरीले फन को कालजयी बनकर दलने अर्थात नष्ट करने के लिए कवि ने कहा है।
पत्थर कांटे किसके प्रतीक हैं, वे क्या कर सकते हैं? पत्थर और कांटे जीवन पथ पर आने वाली कठिनाइयों के प्रतीक हैं, क्योंकि राह में हम चल रहे हैं, कहीं कहीं पर गड्ढा हो सकते हैं, कहीं पर उबड़ खाबड़ जमीन हो सकती है, कहीं कांटे हो सकते हैं। तो इनसे हमें ऐसा नहीं है कि हम भैया लौट चलो, हमें नहीं जाना आगे, सामना करना है। तो ये पत्थर कांटे जीवन पथ पर आने वाली कठिनाइयों के प्रतीक हैं। ये विपत्ति रूपी पत्थर और कांटे पैरों को छलनी कर जीवन में बाधाएं उत्पन्न कर सकते हैं, परंतु फिर भी हमें किसी भी हालत में, स्थिति में हार नहीं माननी है, परास्त नहीं होना है। अगला है आशा स्पष्ट कीजिए। मन दीपक निष्कंप जलोरे। मन दीपक निष्कंप जलोरे पंक्ति का आशा है कि मन में जलने वाली आशाएं, इच्छाएं, अभिलाषाएं, जिजीविषाएं, साहस रूपी दीपक तुम निष्कंप अर्थात पूर्ण दृढ़ता के साथ जलो और दुनिया को प्रकाशित करके उसके मार्ग की बाधाओं को दूर करो। अपने मन की जो आशा है, मन की जो जिजीविषा है, मन की जो एक नहीं कि आशान्वित, आशातीत होना, आशावादी रहना, ये हमें हर एक निराशा से दूर रखती है। अगला है 2016। साकार दिव्य गौरव विराट पौरुष के पूंजी भूति ज्वाल, मेरी जननी के हिम किरीट मेरे भारत के दिव्य भाल, मेरे नगपति मेरे विशाल, युग युग अजय निर्बंध युक्त, युग युग गर्वोन्नत नित महान, निस्समीह व्योम में तान रहा, युग से किस महिमा का वितान, ले अंगड़ाई हिल उठे धरा, कर निज विराट स्वर में निनाद, तू शैल राट हुंकार भरे, फट जाए कुहा भागे प्रमाद, तू मौन त्याग कर हिंसिंगनाद, रे तपी आज तप का न काल, नवयुग शंख ध्वनि जगा रही, तू जाग जाग मेरे विशाल। अपनी सोई हुई इच्छा शक्तियों को जागृत करो, अपनी सोई सोई हुई शक्तियों को जागृत करो। आप मनुष्य हो, हम मनुष्य हैं, हमारे अंदर सर्व शक्तियां समाहित हैं। पंचभूत, पंच तत्वों से मिलकर हमारे शरीर का निर्माण हुआ है, इसमें सब कुछ है। मेरी जननी से क्या तात्पर्य है? उसका किरीट किसे कहा है? किरीट का अर्थ होता है मुकुट, ठीक। किरीट का क्या अर्थ होता है बेटा? मुकुट। हिमालय को कहा है। मेरी जननी से तात्पर्य भारत माता अर्थात मातृभूमि से है। उसका किरीट, अच्छा लिखा भी है, मुकुट हिमालय पर्वत को माना गया है। वह भारत माता की शोभा और अधिक बढ़ा देता है। विशाल नगपति के लिए प्रयुक्त किन्हीं दो विशेषणों को स्पष्ट कीजिए। तो विशाल नगपति के लिए प्रयुक्त दो विशेषण हैं, अजय और महान। अजय मतलब जो कभी नहीं हारता, पराजय भी कहते हैं जिसको।
शैलराट नाम की सार्थकता पर टिप्पणी कीजिए। शैलराट, शैल, शैल मतलब चट्टाने, शैलराट मतलब विराट रूप से शैलों से निर्मित हिमालय। शैलराट नाम हिमालय पर्वत के लिए प्रयोग किया गया है। हिमालय पर्वत सभी पर्वतों में सबसे विशाल है, अतः हिमालय के लिए प्रयुक्त किया गया शैलराट नाम पूर्णतः सार्थक है। काव्यांश का केंद्रीय भाव क्या है? तो प्रस्तुत काव्यांश में कवि ने हिमालय पर्वत की विशालता तथा शक्ति का वर्णन विभिन्न विशेषणों द्वारा किया है। हिमालय पर्वत भारत का गौरव है। अगला है 2016। सूख गई है झील रसवंती, मिट्टी की बची है नरम, सांवली सहस्त्रों दुख दरार वाली। अब वे दिन याद आते हैं, इस किनारे से उस किनारे तक अछोर पानी और हवा, पुराने महलों से बातें करता ढलता पश्चिम का वर्षा सूर्य, झील तट के कंकाल पेड़ों पर सूख गई है झील रसवंती। अब प्रकृति के परिवर्तन की ओर यहाँ पर कवि ने ध्यान आकर्षित किया है कि मिट्टी है बची है नरम, सांवली सहस्त्रों सुख दरार वाली। मतलब जो पोषक भूमि थी, जो उर्वरक मिट्टी थी, उसमें भी अब बंजरता का वास होने लगा है, प्रदूषण इतना व्याप्त हो गया है। यहीं पर यदि किसानी की बात की जाए तो किसान भी अपनी फसल की अधिक उपज के लिए तरह-तरह के रासायनिकों का प्रयोग कर रहा है। ठीक है। पछतावा करती बैठी होंगी चिड़ियां, स्त्रियां खिन्न मन घाटों से लौट रही होंगी। आगे देखने वाले भद्रजन झील की मिट्टी बेचने आएंगे, आएंगे उनके देशी विदेशी परिजन, शोकाकुल झील तटवासियों को धीरज देने। सुना है यहाँ गांधी की प्रार्थना सभा होगी, आएंगे सुब्बा लक्ष्मी मीरा का पद गाने। हरि तुम हरो जन की पीर। रसवंती कौन है और वह क्यों सूख गई? रसवंती जीवन में विद्यमान आनंद रसवंती झील है। क्यों क्यों सूख गई? वह इसलिए सूख गई क्योंकि जीवन में अब आनंद समाप्त हो गया, आत्मकेंद्रित हो गया व्यक्ति और केवल दुख ही दुख शेष रह गया है। यहाँ पर अब ये मत सोचना, कविता के माध्यम से निराशावादी दृष्टिकोण की ओर कवि ने संकेत किया है कि यदि हम निराश होते जाएंगे तो हम और उसमें धंसते चले जाएंगे, इसलिए आशातीत बने रहना है। पेड़ों को कंकाल क्यों कहा गया है? चिड़ियों को क्या पछतावा है? पेड़ों को कंकाल इसलिए कहा गया है क्योंकि वे सूख गए तथा उनके पत्ते झड़ गए, इस प्रकार वे कंकाल की भांति हो गए। कंकाल जानते हो ना, जब हाड़ मांस नहीं रहता, स्केलेटन जिसको कहते हैं, कंकाल सा बचता है। उसी प्रकार से जब पेड़ पौधों की पत्तियां सूख गई तो वो भी एक कंकाल की तरह है, जिसमें चिड़ियों को झील की दशा देखकर पछतावा हो रहा है। ठीक है।
भद्रजन कौन है? वे सूखी झील से भी कैसे लाभ कमा लेते हैं? जो लोग झील की सूखी मिट्टी को बेचने के लिए आएंगे वे भद्रजन हैं। वे सूखी झील की मिट्टी को बेचकर उससे भी लाभ कमा लेते हैं। मतलब सिर्फ और सिर्फ स्वार्थ ही स्वार्थ चारों ओर दिखाई दे रहा है। व्यक्ति स्वार्थ में इतना अंधा हो गया है कि वो प्रकृति के लाभ या हानि के बारे में कुछ नहीं सोच रहा है। भाव स्पष्ट कीजिए, स्त्रियां खिन्नमन घाटों से लौट रही होंगी। प्रस्तुत पंक्ति का भाव यह है कि पहले स्त्रियां झील के किनारे बैठकर उसके जल तथा हवा का आनंद लेती थी, लेकिन अब झील तथा पेड़ सूख गए हैं, इसलिए स्त्रियां खिन्न मन दुखी मन से घाटों से लौट रही होंगी। वो भला वहां क्या करेंगी। 2015 एक और काव्यांश, पैदा करती कलम विचारों के जलते अंगारे। कलम की शक्ति की ओर यहां पर संकेत किया है। पैदा करती कलम विचारों के जलते अंगारे, और प्रज्वलित प्राण देश क्या कभी मरेगा मारे। लहू गर्म करने को रखो मन में ज्वलित विचार, हिंस्र जीव से बचने को चाहिए किंतु तलवार। एक भेद है और जहां निर्भय होते नर नारी, कलम उगलती आग जहां अक्षर बनते चिंगारी। जहां मनुष्यों के भीतर हरदम जलते हैं शोले, बातों में बिजली होती होते दिमाग में गोले। जहां लोग पालते लहू में हालाहल की धार, क्या चिंता यदि वहां हाथ में हुई नहीं तलवार। अर्थात कलम आज उनकी जय बोल। अर्थात ये कलम की शक्ति जो है ना, वो तलवार से भी तीखी है, तलवार से भी तेज है। अब यहां पर हम चलते हैं प्रश्न उत्तरों की ओर। कलम किस बात की प्रतीक है? कलम तलवार की प्रतीक है। वह विचारों के जलते अंगारे पैदा करती है तथा क्रांति ला देती है। उस समय यदि हम स्वतंत्रता से पूर्व की बात करें तो कलम ही थी जिसने जन जन के मन में स्वतंत्रता की लहर को जागृत किया, स्वतंत्रता की ज्वाला उत्पन्न की। यदि हिंदी साहित्यकार नहीं होते, रचनाकार नहीं होते, तो सब के सब कुछ भी पता नहीं चल पाता कि आखिर चल क्या रहा है, हमें करना क्या है। तलवार की आवश्यकता कहाँ पड़ती है? तलवार की आवश्यकता हिंसक जीव या पशुओं से बचने के लिए पड़ती है, ताकि उनके हमले से स्वयं को बचाने के लिए तलवार के माध्यम से उन पर प्रहार किया जाए। लहू को गर्म करने से कवि का क्या आशय है? तो लहू को गर्म करने से कवि का आशय है कि अपने अंदर जोश को बनाए रखना चाहिए। कितना बड़ा गर्म खून है इसका तो, हाँ, जोश, उत्साह, ताकि आवश्यकता पड़ने पर वीरता का प्रदर्शन किया जा सके। सुप्त अवस्था में नहीं रहना है। तलवार कब अपरिहार्य हो जाती है? तलवार तब अपरिहार्य हो जाती है जब लोगों के हृदय में जहर भर जाता है और वे एक दूसरे से घृणा करते हैं, तो तलवार फिर अपने आप में क्रोधित हो जाती है और फिर वो किसी की नहीं सुनती है। ठीक है, चलते हैं 2015 की तरफ। नीड़ का निर्माण फिर फिर, नेह का आह्वान फिर फिर, वह उठी आंधी की नम में छा गया सहसा अंधेरा। धूल धूसर बादलों ने भूमि को इस भांति घेरा, रात सा दिन हो गया फिर रात आई और काली। लग रहा था अब ना होगा इस निशा का फिर सवेरा, रात के उत्पाद भय से भीत जन जन भीत कण कण, किंतु प्राची से उषा की मोहनी मुस्कान फिर फिर, नीड़ का निर्माण फिर फिर, नेह का आह्वान फिर फिर। कितनी बार गगरियां फूटी शिकन न आई पनघट पर, कितनी बार किश्तियां डूबी चहल पहल वैसी ही तट पर। चंद खिलौनों के खोने से बचपन नहीं मरा करता है। अर्थात जीवन, मरण, निर्माण और विनाश, ये तो सब है, चलता रहता है, ठीक है। आंधी तथा बादल किसके प्रतीक हैं, क्या परिणाम होते हैं? तो आंधी तथा बादल क्रांति के परिणाम हैं, प्रतीक हैं। इनके आने का परिणाम यह होता है कि इनके आने के बाद पुनः सवेरा होता है और नए सिरे से जीवन का आरंभ आता है। विनाश के बाद ही निर्माण होता है, ठीक है। कवि निर्माण का आह्वान क्यों करता है? तो कवि निर्माण का आह्वान इसलिए करता है क्योंकि क्रांति के कारण तबाही मच गई थी। इस तबाही से उभरने के लिए निर्माण करना आवश्यक था। कवि किस बात से भयभीत है और क्यों? कवि इस बात से भयभीत है कि इस घनघोर रात के बाद सवेरा आएगा कि नहीं, क्योंकि पाप और अत्याचार अत्यधिक बढ़ गए। इस कारण कवि का भयभीत होना स्वाभाविक था कि इतने पाप बढ़ गए हैं, क्या इस पाप के बाद कुछ अच्छा होगा? लेकिन होगा, अवश्य होगा, क्योंकि स्थिर तो कुछ भी नहीं है। सुख दुख दोनों भाई है, सुख से दुख अधिक बड़ा है, क्योंकि जहां देखो वहीं खड़ा है। रात आई और काली पंक्ति का आशा है कि रात आई और काली से आशा है कि अत्याचार और पाप बहुत अधिक बढ़ गए हैं, जिस कारण कवि को आशंका हो रही है कि इस रात के बाद सवेरा आएगा या नहीं। ठीक है, चलते हैं आगे। चलते हैं अब हम 2014 की ही पोयम पर, काव्यांश पर। अचल खड़े रहते जो ऊंचा शीश उठाए तूफानों में, सहनशीलता दृढ़ता हस्ती जिनके यौवन के प्राणों में। वही पंथ बाधा को तोड़े बहते हैं जैसे हो निर्झर, प्रगति नाम को सार्थक करता यौवन दुर्गमता पर चलकर। अर्थात जितनी कठिन रास्ते होंगे उतनी ही शानदार मंजिल होगी। बिल्कुल, आज देश की भावी आशा बनी तुम्हारी ही तरुणाई, नए जन्म की श्वास तुम्हारे अंदर जगकर है लहराई। आज विगत युग के पतझर पर तुमको नव मदमास खिलाना, नवयुग के पृष्ठों पर तुमको है नूतन इतिहास लिखाना। हे मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पर मैं आपसे कहना चाहती हूँ कि ये आपके लिए है, आगे आने वाली पीढ़ी के लिए है कि इतना सुंदर भविष्य का निर्माण करना है आपको, इतने सुंदर समाज का निर्माण करना है कि हम सबको आप पर गर्व हो। उठो राष्ट्र के नव यौवन, तुम दिशा दिशा का सुन आमंत्रण, जगो देश के प्राण जगा दो नए प्रात का नया जागरण। आज विश्व को यह दिखला दो हम में भी जागी तरुणाई, नई किरण की नई चेतना में हमने भी ली अंगड़ाई।
अब हम भी कुछ नया करने के इरादों के साथ जाग गए हैं। मार्ग की रुकावटों को कौन तोड़ता है और कैसे? तो मार्ग की रुकावटों को वही तोड़ता है जो अपनी सहनशीलता और दृढ़ता से विपरीत परिस्थितियों का सामना करता है और उनसे घबराता नहीं है, कभी भी हार नहीं मानता और डटकर संघर्ष करते हुए बाधाओं पर विजय प्राप्त करता है। नवयुवक प्रगति के नाम को कैसे सार्थक करते हैं? तो नवयुवक दुर्गम दुर्गम रास्ते पर चलकर, दुर्गम रास्ते मतलब कठिन रास्तों पर चलकर आगे बढ़ते हैं और बाधाओं पर विजय प्राप्त करके प्रगति के नाम को सार्थक करते हैं। विगत युग के पतझर से क्या आवश्यक आशा है? विगत युग के पतझड़ से आशय अतीत की असफलता तथा अतीत की दुरावस्था, मतलब अतीत की जो अव्यवस्था थी, असफलता थी और उसके साथ जो दुरावस्था थी कि किस कारणों से, कौन-कौन से ऐसे कारण थे जिनसे असफलता मिली, वो सब की ओर संकेत किया है। कविता का मूल संदेश अपने शब्दों में लिखिए। तो इस कविता का मूल संदेश है कि देश के नवयुवक भारत की उन्नति के लिए सदैव तत्पर रहते हैं, साथ ही उन्हें विश्व के समक्ष अपनी श्रेष्ठता को सिद्ध करना चाहिए, क्योंकि आप में है वो बात जो दुनिया में करा देगी आपकी पहचान। अगला है 2014 का ही। तरुणाई है नाम सिंधु की उठती लहरों के गर्जन का, चट्टानों से टक्कर लेना लक्ष्य बने जिनके जीवन का। मुसीबतों से नहीं घबराना। अक्सर आपने ध्यान दिया है कि जितने भी कविताएं या काव्यांश आते हैं वो जीवन को जीने की प्रेरणा देते हैं, साहस से जीने की प्रेरणा देते हैं, साथ ही साथ मुसीबतों से टकराने की प्रेरणा देते हैं, कभी ना घबराने की प्रेरणा देते हैं। तरुणाई है नाम सिंधु की उठती लहरों की गर्जन का, चट्टानों से टक्कर लेना लक्ष्य बने जिनके जीवन का। विफल प्रयासों भी दूना वेग भुजाओं में भर जाना, यदि असफल हो जाओ तो फिर दो गुनी शक्ति के साथ आगे बढ़ो। जोड़ा करता जिनकी गति से नव उत्साह निरंतर नाता, पर्वत के विशाल शिखरों सा यौवन उसका ही है अक्षय। जिनके चरणों पर सागर के होते अनगिनत ज्वार साथ लाए। अक्षय मतलब कभी ना समाप्त होने वाला। अचल खड़े रहते जो ऊंचा शीश उठाए तूफानों में, सहनशीलता दृढ़ता हस्ती जिनके यौवन प्राणों में। वही पंथ बाधा को तोड़े बहते हैं जैसे हो निर्झर, प्रगति नाम का सार्थक करता यौवन दुर्गमता पर चलकर। अर्थात जितनी रास्ते कठिनाई भरे होंगे ना, मंजिल उतनी ही शानदार होगी, इसलिए घबराना नहीं है। कवि ने किसका आह्वान किया है, क्यों? कवि ने प्रस्तुत काव्यांश में तरुणाई अर्थात नवयुवकों का आह्वान किया है, उनको बुलाया है, क्योंकि देश या समाज की प्रगति इनके बिना संभव नहीं है। आगे आने वाले भविष्य आप हैं। कभी समाज या देश को प्रगति विकास के पथ पर अग्रसर करना चाहते हैं, जिनके लिए शक्ति और सामर्थ्य की आवश्यकता है, जो नव युवकों से ही प्राप्त हो सकती है। तरुणाई की किन विशेषताओं को उल्लेख किया है? तो तरुणाई उत्साह से परिपूर्ण होती है। यौवन अवस्था, किशोर अवस्था, जवानी की स्थिति यह अचल और दृढ़ होती है। अपने लक्ष्य को पाने एवं बाधाओं से लड़ने के संदर्भ में अत्यधिक सहनशील भी होती है और दृढ़ भी। दुर्गम रास्ते मतलब कठिन रास्तों पर चलकर विभिन्न बाधाओं को समाप्त करके हुई तरुणाई है जो अपनी प्रगति का मार्ग स्वयं निर्मित करती है और सफलता प्राप्त करती है। चट्टानों से टक्कर लेने का क्या तात्पर्य है? चट्टानों से टक्कर लेने का तात्पर्य है जीवन की प्रगति के मार्ग में आने वाली बाधाएं या मुसीबतें, उनसे टकराना है, मुकाबला करना है, संघर्ष करना है और उन्हें परास्त करके आगे बढ़ते जाना है। आशय स्पष्ट करना है, जिनके चरणों पर सागर के होते अनगिनत ज्वार साथ लाए। पंक्ति से आशा है कि प्रतिभाशाली नवयुवक इतना अधिक तेजस्वी और सामर्थ्यवान होता है कि उसके आगे सागर भी शीश झुका लेता है। सागर भी अपने ज्वार को, अपनी आ, वो जो रहती है ना तूफान को वश में कर लेता है। उनके सामने अपने ज्वार भाटे की शक्ति के साथ उसके चरणों को स्पर्श करता है। जो वीर होते हैं सागर भी उनको नमन करता है। अगला है 2013। खुद कर चलते डर लगता है, खुलकर चलते डर लगता है, बातें करते डर लगता है, क्योंकि शहद हो, क्योंकि शहर बेहद छोटा है। ऊंचे हैं लेकिन खजूर से मुंह है इसलिए कहते हैं, जहां बुराई फूले पन पे वहां तटस्थ बने रहते हैं। वही बड़ा हुआ सो क्या हुआ, जैसे पेड़ खजूर, पंथी को छाया नहीं फल लागे अति दूर। ऐसे बड़े होने से क्या फायदा। तो यहाँ पर भी खजूर के पेड़ की तुलना की है कि ऐसे बड़े होने से क्या फायदा, जो हमेशा अपनी ऐंठ में चलते हैं, अपने अहंकार में चलते हैं। नियम और सिद्धांत बहुत दंगों से परिभाषित होते हैं, जो कहने की बात नहीं है वही है दोहराई जाती, जिनके उजले हाथ नहीं है उनकी महिमा गाई जाती। कुछ पैसे, चंद पैसे देकर खरीद लिए जाते हैं जय जयकार करने वाले लोग भी। यहाँ पर वही बात की जा रही है, यहाँ ज्ञान पर, प्रतिभा पर अवसर का अंकुश बहुत कड़ा है। सब अपने धंधे में रत हैं, यहाँ न्याय की बात गलत है, क्योंकि शहर बेहद छोटा है, बुद्धि यहाँ पानी भरती है, सीधापन भूखों मरता है। सीधे साधे लोग हमेशा सताए जाते हैं। उसकी बड़ी प्रतिष्ठा है जो सारे काम गलत करता है, अर्थात पूछ उसी की है जो सबके सामने दुम हिलाता फिरता रहे, चापलूसी करता रहे। जय जयकार भी उसी की होती है जो धन को बड़े बुराई से कमा के धन बांट दे, लुटा दे, और किराए के भाड़े के टट्टू जिनको कहा जाता है उनको लेकर चले। यहाँ मान के नाप तौल की इकाई कंचन है, धन है, कोई सच के साथ नहीं है। यहाँ भलाई बुरी बात है, क्योंकि शहर बेहद छोटा है। कभी शहर को छोटा कहकर इस छोटेपन को अभिव्यक्त करता है। छोटापन मतलब तुच्छपन, संकुचित। शहर में अधिकांश लोग आत्मकेंद्रित और स्वार्थी होते हैं, सिर्फ सेल्फ सेंटर्ड, जो लाभ अर्जित करने के लिए कुछ भी करने को तैयार रहते हैं। इनका दृष्टिकोण, इनका नजरिया अत्यंत संकीर्ण होता है, बहुत छोटा होता है। इनकी मानसिकता संकुचित होती है। शहर को छोटा कहकर कवि इनके छोटेपन को अभिव्यक्त करता है कि दिखते तो बड़े बड़े महलों में रहने वाले हैं, लेकिन इनका दिल बहुत छोटा रहता है।
शहर के लोगों की मुख्य विशेषताएं क्या हैं? तो यहाँ के लोग अत्याचार होते देखकर भी तटस्थ रहते हैं। जब तक उनके स्वयं के साथ कुछ घटित नहीं हो जाता उसको वो रोकते ही नहीं है। यहाँ केवल धनी और भ्रष्टाचारों में लिप्त लोगों का सम्मान होता है। बुद्धिमान और सच्चे लोग बेचारे भूखे प्यासे रहते हैं। आशय स्पष्ट करना है, बुद्धि यहाँ पानी भरती है, सीधापन भूखों मरता है। जो ईमानदारी से अपना जीवन व्यतीत कर रहे हैं उनका कोई पूछ पाछ नहीं है यहाँ पर। अर्थात शहर में बुद्धिमान और सीधेपन का सम्मान नहीं होता, ऐसे लोगों का तो शोषण होता है। बुद्धिजीवी श्रमिक का काम करते हैं, उनकी स्थिति अत्यंत शोचनीय रहती है, जबकि धूर्त और चालबाजों की चांदी ही चांदी रहती है। इस शहर में असामाजिक तत्व और धूर्त क्या-क्या करते हैं? तो शहर में असामाजिक तत्व और धूर्त लोग धन और सम्मान प्राप्त करते हैं। असामाजिक एवं धनिक लोगों की ही महिमा गाई जाती है, न्याय उन्हीं के पक्ष में होता है और समाज में इन्हीं को प्रतिष्ठा भी प्राप्त होती है। अगला है 2013 से ही, जाग रहे हम वीर जवान, जियो जियो ए हिंदुस्तान, हम प्रभात की नई किरण है, हम दिन के आलोक नवल, हम नवीन भारत के सैनिक, धीर वीर गंभीर अचल, हम प्रहरी ऊंचे हिमाद्री के सुरभि स्वर्ग की लेते हैं, हम हैं शांति दूत धरणी के, छाह सभी को देते हैं। वीर प्रसु मां की आंखों के हम नवीन उजियाले हैं, गंगा यमुना हिंद महासागर के भी हम रखवाले हैं। तन मन धन तुम पर कुर्बान, जियो जियो ए हिंदुस्तान। यहाँ पर कवि ने मातृभूमि को सर्वस्व समर्पण करने की बात कही है। हम सपूत उनके जो नर थे अनल मधु के मिश्रण, जिनमें नर का तेज प्रखर था, भीतर था नारी का मन। अर्थात जो बुद्धि थी, जिनमें जिनमें ताकत थी, जिनमें साहस था, जिनमें जोश था, जिनमें जुनून था, और वहीं बात की जाए हृदय की, तो उनका हृदय माँ की तरह कोमल था, ममता थी उनके मन में। एक नयन संजीवन, जिनका एक नयन था हलाहल, एक आंख एकदम नम्रता दर्शाती थी तो दूसरा पूरी तरह से क्रोध से भरी रहती थी। जितना कठिन खड़क था कर में, उतना ही अंतर कोमल। थर थर तीनों लोक कांपते थे, जिनकी ललकारों पर स्वर्ग नाचता रण में, जिनकी पवित्र तलवारों पर। हम उन वीरों की संतान, जियो जियो ए हिंदुस्तान। चलते हैं प्रश्नों की ओर। नवीन भारत से क्या तात्पर्य है? नवीन भारत से तात्पर्य वर्तमान प्रगतिशील भारत से। उस पंक्ति को उद्धृत कीजिए जिसका आशय है कि भारतीय बाहर से चाहे कठोर दिखाई पड़े, परंतु उनका हृदय तो कोमल होता है। जिनमें नर का तेज प्रखर था, भीकर भीतर था नारी का मन, अथवा जितना कठिन खड़क था कर में, उतना ही अंतर कोमल मन। हम उन वीरों की संतान, उन वीर पूर्वजों की कुछ विशेषताएं बताइए। हमारे भारतीय पूर्वज अत्यंत वीर थे। वे अपने तथा अपने देश के समान ही रक्षा हेतु सर्वस्व न्यौछावर थे। अपने आप को उन्होंने कभी भी पीछे नहीं रखा। जब बात देश की आन बान और शान की थी तो स्वयं बलि वेदी पर कूद गए।
काव्यांश का केंद्रीय भाव लिखिए। तो इस काव्यांश में कवि कहते हैं कि हम महान भारतीय वीरों की संतान हैं, हम अपने देश की रक्षा के लिए तन मन धन सब कुछ न्यौछावर करते हैं और मातृभूमि की हमेशा जय जयकार करते हैं। समझ में आया? बहुत बढ़िया। अब हम चलते हैं अगले काव्यांश पर। जीवन की आपाधापी में कब वक्त मिला, कुछ देर कहीं पर बैठ कभी यह सोच सकूं, जो किया कहा मानो उसमें क्या बुरा भला। जिस दिन मेरी चेतना जगी मैंने देखा, मैं खड़ा हुआ हूं इस दुनिया के मेले में, हर एक यहाँ पर एक भुलावे में भूला, हर एक लगा है अपनी अपनी देले में। कुछ देर रहा हक्का बक्का भौचक्का सा, आ गया कहाँ क्या करूं, यहाँ जाऊं कहाँ। फिर एक तरफ से आया जो ही धक्का सा, मैंने भी बहना शुरू किया उस रेले में। क्या बाहर की ठेला पेली ही कुछ कम थी, जो भीतर भी भावों का उहापोह मचा। जो किया उसी को करने की मजबूरी थी, जो कहा वही मन के अंदर से उबल चला। अर्थात जीवन की भाग दौड़, उहापोह, उहापोह मतलब भाग दौड़ी, आपाधापी। जीवन की आपाधापी में कब वक्त मिला, कुछ देर कहीं पर बैठ कभी यह सोच सकूं, जो किया कहा माना उसमें क्या बुरा भला। तो यहाँ पर कवि ने यही बताया कि हम जीवन की भाग दौड़ में लगे रहते हैं, अपने स्वार्थ की पूर्ति में लगे रहते हैं, दिन रात बस जाना जाना भागना दौड़ना, कभी हम नहीं सोचे कि हम जो कर रहे हैं क्या सही है, उसका परिणाम क्या है, उसका उद्देश्य क्या है। तो जीवन की आपाधापी का क्या अर्थ है? इसका अर्थ है मनुष्य के जीवन में व्याप्त संघर्ष की अधिकता। मनुष्य सदैव अपने जीवन में भाग दौड़ करने में ही व्यस्त रहता है, सही या गलत का निर्णय नहीं ले पाता। चेतना जग जाने पर कभी हक्का बक्का क्यों रह गया? हक्का बक्का मतलब आश्चर्यचकित, नूडल्स की तरफ मत चले जाना, ठीक है, आश्चर्यचकित रह जाना। चेतना जग जाने पर कभी हक्का बक्का रह गया क्योंकि उसने देखा कि संसार में प्रत्येक व्यक्ति अपने ही स्वार्थ की पूर्ति में लगा है, किसी के बारे में तनिक भी सोचने का वक्त भी नहीं है उसके पास, अपने आप में खोया है। जो किया उसी को करने की क्या विवशता थी। कवि ने जो किया उसमें उसकी विवशता निहित थी, क्योंकि उसके सामने और कोई विकल्प ही नहीं था। अतः वह भी संसार के अन्य मनुष्यों की तरह जीवन के प्रवाह में खो गया, बस यूं ही भेड़ चाल चलता गया, भीड़ का हिस्सा बनता गया, अपने अस्तित्व को खोता गया, क्या सही क्या गलत कुछ नहीं देखा। काव्यांश का मूल संदेश बताएं तो काव्यांश का मूल संदेश है कि प्रत्येक मनुष्य को जीवन में बहुत संघर्ष करना पड़ता है, साथ ही जीवित रहने के लिए अन्य मनुष्यों की तरह स्वार्थपूर्ण व्यवहार भी करना पड़ता है। जो सिद्धांत पूर्वक अपने जीवन में जीते हैं उन्हें कभी-कभी पछतावे का शिकार भी होना पड़ता है और कभी-कभी निर्धनता जैसी भयंकर बीमारी से भी पीड़ित होना पड़ता है। तो जिस कहते हैं ना, जिस तरफ हवा चले उसी तरफ बह लिए, ऐसे भी होते हैं लोग, तभी जाकर जीवन जीते हैं। तो वेरी नाइस, बहुत बहुत अच्छा लगा आप सभी ने ध्यानपूर्वक सुना बेटा। इसी तरह से काव्यांश को ध्यान से पढ़ना। अधिकतर मैं आपको एक और बात बता दूं कि जो भी काव्यांश आएंगे ना, वो जीवन से संबंधित आएंगे, संघर्ष से संबंधित आएंगे, अपने आप को किस तरह से मजबूती के साथ सामने रखना है, चाहे बाधा आए, मुश्किल आए, कुछ भी आए, डटे रहना है, इससे संबंधित आएंगे। उनको पढ़ना, समझना ध्यान से, उत्तर स्वयं आप टिक कर पाओगे और बहुत अच्छे से कर पाओगे। हमारी शुभकामनाएं आपके साथ है। All the best.